कि अधिया नाम नसीर है सर जुमयाण कश्मीर से आया है यहां पर अपनी डेलिगेशन लेकर आये थे सर हम 12 तेरा बंदे थे तो पिछले चार दिनों से हम यहीं पर है दहली में अभी हम यहां पर आये थे अपनी ग्रिविंज डालने हमारा जो काम है हमने आलमोस्ट कर दिया ह है अब हमारी जो हमारे मसले है वह हम कश्मीर से लेकर जुमू कश्मीर से लेकर यहां तक लेकर है अब इनका काम है हमारे साथ इंसाफ करना और यह भी मैं बोल दू कि हमें अशूरंस मिल रही है यह नहीं कि हम यहां पर आये और कुछ नहीं हुआ अशूरंस मिल रही है हर तो फिर हमारा जो मैंन मॉट्ई है इनका जो है incredibly Michael मैं आपको ये भी बता दू कि हम ने बहुत सारी महनत करीं है आप अप भी इस बाद को जिमाग में आपको महनत करनी मेहनत करने के बाद आपको दिलिये आना थिसकी तैयारि कर रो आप सारी क्योंकि रहा कि आपका लिस्टी सीधे नहीं आने वाला आपको लड़ना है उसके लिए भी हर चीज के लिए यहां पर खड़े हैं आज इनका एक तिवहार है रक्षा बंदन उसका सेक्रिफाइस करके अपनी बेहनों को छोड़के यहां पर आये सर अधर देखो हमारे यहां पर बाई ही हमारे ले नहीं होने हम दना लेसमें कर लिया तब हर जगा हम कियूं मह Each को हमें प्रूब करना पड़ता है यह इसे कि आज हमारी करना भार के कालир हम ने बताया है कि यहां witness के लिए हम होम मिनिस्ट्री म. ऎई थ कहता है उर रूठ हमके जो कसताए है। तो चलो आज ये हुआ कि हमारी होइन इस्ट्री में भी घृर्इवि키्स, जो है असेब्ट कर ली गई है और पीम ऊफिस में भी घृर्इविंस असेब्ट कर ली गई है तो उसके बाखाइदह हमारे जरूरत पड़ी जैसे हम बार बार मैसेज दे चुके हैं कि इसके बाद हमें जो जरूरत पड़ी जनतर मंतर का जैसे हम बार बार बता चुके हैं अगर हमें जरूरत पड़ी 16 से 17 के बाद आनेगी तो जनतर मंतर पे पूर जोर प्रोटेस्ट किया जाएगा इस बात को सरकार ख्याल में रखे कि जेन्ड के स्टूडंट्स specifically हम अपनी बात करें तो हम इस फेवर में नहीं थे कि हम अपनी जो हैं जेन्ड के की यूटी की रैपोड को खराब करते बद हमें मजबूर किया गया हमें सताया गया हमारे साथ इन्साफ नहीं हुआ इसलिए मजबूर होंगे हम अगर हम जंतरमंतर का स्टैप लेंगे उसका जुम्हेबार भी हमारा एड्मिनिस्ट्रेशन हमारा सिस्टम हमारा वो सिस्टम जो बच्चों की आवाज को दबाता है जो बच्चों के साथ नाइनसाफी करता है वो ही सिस्टम जुम्हेबार होगा आज जैसे हम चल रहे हैं, ये लड़ाई जो अगर शेडी है तो सर, हम इसे अनजाम देखकर ही शोड़ें के सक्रैब कभी भी बरदाश नहीं किया जाएगा, सक्रैब कभी भी बरदाश नहीं किया जाएगा सर.